नमस्कार, सादर प्रणाम, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके समक्ष उपस्थित हूँ अक्टूबर 2023 माह का राशिफल लेकर। यह जो राशिफल है वो मेष राशि वाले जातकों के लिए अक्टूबर 2023 का जो महीना वो कैसा रहने वाला है। मेष राशि वाले जो होते हैं वो मंगल से संचालित होते हैं और मंगल का जो गोचर है वो भी आपके सिक्स्थ हाउस में चल रहा है। 2 अक्टूबर से मंगल का गोचर आपके सप्तम भाव में तुला राशि में आ जाएगा। यह गोचर व्यवस्था की बात करें तो पिछले एक डेढ़ महीने से आपका स्वास्थ्य भी गड़बड़ चल रहा था, आपके डिसीजन पावर वीक पड़ते नजर आ रहे थे। आपको पिछले एक डेढ़ महीने से आप अपने आप को अनकंफर्टेबल महसूस कर रहे थे, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में भी कहीं ना कहीं कटौती आ रही थी। वह सभी स्थितियों में आपको अब धीरे धीरे करके सुधार देखने को मिलेगा। सप्तम भाव में मंगल का गोचर 2 अक्टूबर से होने के कारण आपके स्वास्थ्य के अंदर कुछ हद तक सुधार आएगा, लेकिन यह स्थिति में आपको धीरे धैर्य से आपको आगे बढ़ना है, उग्रता जिद करने से बचना है, सडन रिएक्ट त्वरित गुस्सा नहीं होना है। तो यह स्थिति आपके अनुकूल यह महीने होती नजर आ सकती है। यह महीने जो है स्वास्थ्य को लेकर भी यह महीने बेहद बढ़िया रहेगा। आपको शुद्ध सात्विक भोजन लेना है। अगर आप नॉनवेज ड्रिंक्स का सेवन करते तो उनसे आपको पूर्णतः दूरी बनाकर रखनी है। खान पान पर आपने कंट्रोल कर लिया तो यह गोचर आपके लिए बेहद बढ़िया साबित होगा। यह महीने 15 अक्टूबर से नवरात्रि का प्रारंभ हो रहा है, तो आप यह महीने खूब देवी शक्ति माता रानी की खूब आराधना करिए। पिछले 15-20 दिनों से पेट पीठ कमर को लेकर जो भी दिक्कतें आप महसूस कर रहे थे वह सभी स्थितियों में अब 17 अक्टूबर के बाद सुधार आएगा। 17 अक्टूबर के बाद संतान का स्वास्थ्य कुछ हद तक सुधार देखने को मिलेगा। Share market, brokering, import export से जुड़े लोगों के लिए यह महीने कोई ना कोई माध्यम से धन लाभ की प्राप्ति यह महीने होती आपको नजर आएगी। और सरकारी कामकाज आपका कोई भी रुका फंसा पड़ा हुआ है तो 17 अक्टूबर के बाद निपटता यह महीने दिख रहा है। और स्त्री पक्ष से हम अपने लाइफ पार्टनर से छोटी बड़ी मात्रा में आपको यह महीने धन लाभ संभव है। यह महीने जो है वो यात्रा के योग बन रहे हैं। हम आपको यात्रा की तारीख बता देते हैं। 1 तारीख, 2 तारीख, 5 तारीख से लेकर 16 तारीख तक, 20 तारीख से लेकर 25 तारीख तक, 28 तारीख से लेकर 30 तारीख तक कोई ना कोई यात्रा के योग बनेंगे। एजुकेशन को लेकर 17 10 तक एजुकेशन को लेकर जो है स्थिति ठीक नहीं दिख रही है। उसके बाद ज्ञान प्राप्ति के रास्ते ज़्यादा खुलते नजर आ सकते हैं यह महीने। कैरियर को लेकर 18 अक्टूबर तक आपको भागदौड़ वाली स्थिति या कार्यस्थल को लेकर रह सकती है। आप जॉब करते या बिजनेस करते हैं कोई भी है तो आपको भागदौड़ यह महीने ज़्यादा रहेगी। कार्यस्थल को लेकर भी यह महीने ज़्यादा से ज़्यादा यात्रा यह महीने होती नजर आ सकती है। फाइनेंशियल स्थिति को लेकर बात कर लेते हैं। फाइनेंशियल स्थिति बहुत बढ़िया रहेगी यह महीने, कोई दिक्कत नहीं है। आ, कोई भी कोई माध्यम से आपको छोटी बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति होती रहेगी। हम आपको तारीख बता देते हैं, उन तारीखों में आपके कोई भी रुके हुए फंसे हुए पैसे भी आपको उन तारीखों में प्राप्त हो सकते हैं, या तो उन तारीखों में आपको कोई ना कोई माध्यम से धन की प्राप्ति हो सकती है। आप तारीख नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा।
तीन तारीख, चार तारीख, दस तारीख से लेकर चौदह तारीख तक, सत्रह तारीख से लेकर उन्नीस तारीख तक, चौबीस तारीख से लेकर छब्बीस तारीख तक, उनतीस तारीख से लेकर इकतीस तारीख तक कोई न कोई माध्यम से छोटी बड़ी मात्रा में आपको धन की प्राप्ति हो सकती है। वैवाहिक जीवन को लेकर पिछले पंद्रह अठारह महीनों से केतु वहाँ पे लगातार चल रहा है, तो वैवाहिक जीवन को लेकर कोई ना कोई छोटी मोटी दिक्कतें आप झेल रहे थे, वह सभी स्थिति में अब धीरे धीरे करके सुधार आएगा। मंगल का सप्तम भाव में गोचर होने के कारण अपने लाभ, आप, आपके लाइफ पार्टनर के स्वभाव में थोड़ी उग्रता आपको देखने को मिल सकती है। आप कॉम्प्रोमाइज करके चलते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, वैवाहिक जीवन को लेकर बढ़िया रहेगा। स्वास्थ्य को लेकर बात कर लेते हैं। स्वास्थ्य को लेकर पिछले एक डेढ़ महीने से आपकी स्वास्थ्य में कोई ना कोई छोटी मोटी दिक्कतें चल रही थी, वह सभी स्थितियों में आपको सुधार देखने को मिलेगा। पेट, पीठ, कमर को लेकर ख्याल रखना है। जिनको पहले से गायनी की इश्यू या यूरिनल संबंधित दिक्कत है उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। संतान को लेकर बात कर लेते हैं। संतान को लेकर सत्रह अक्टूबर के बाद संतान का स्वास्थ्य में कोई छोटी बड़ी मात्रा में आपको दिक्कतें देखने को मिल सकती है। संतान के स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। जो लेडी ने संतान कंसीव करा रखी है उनको भी अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना बेहद आवश्यक है। अक्टूबर 2023 का जो महीना वो मेष राशि वाले जातकों के लिए बेहद बढ़िया साबित हो। उसके लिए हम आपको छोटे मोटे उपाय बता देते हैं, आप कृपा करके उपाय जरूर कर लीजिएगा। प्रतिदिन आपको भगवान सूर्य को अर्घ्य देना है, गायत्री मंत्र का आपको यथासंभव जप करना है। कोई भी देवी मंदिर जाके आपको दर्शन करना है, हो सके तो वहां पे आप एक दीप प्रज्वलित कर सकते हैं। और प्रतिदिन भगवान शिव हनुमान जी के आप दर्शन करते हैं, भगवान शिव जी के ऊपर जलाभिषेक करते हैं, ओम नमः शिवाय मंत्र का आप प्रतिदिन यथासंभव जप करते तो यह गोचर आपके लिए बेहद बढ़िया साबित होगा। अगर आप अपनी जन्म कुंडली का विशेष अध्ययन करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर हमसे हमसे संपर्क करके अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। नमस्कार। आइए बात करते हैं वृषभ राशि वालों की। वृषभ राशि वालों का अक्टूबर 2023 का जो महीना वो कैसा रहने वाला है। वृषभ राशि वाले जो होते हैं वो शुक्र से संचालित होते हैं और शुक्र का जो गोचर है वो भी आपके थर्ड हाउस में चल रहा है। एक अक्टूबर के बाद शुक्र का जो गोचर है वो भी आप, आपके फोर्थ हाउस में चला जाएगा। सिंह राशि में शुक्र चला जाएगा। यह गोचर व्यवस्था की बात करें तो पिछले एक डेढ़ महीने से आप बेवजह की धन खर्च, बेवजह की यात्रा, बेवजह की भागदौड़, पराक्रम साहस में प्रचुर मात्रा में वृद्धि आपको पिछले एक डेढ़ महीने से अपने आप में देखने को तो मिल ही रही थी आपको, लेकिन बेवजह की यात्रा भी हुई है, यात्रा के ऊपर बेवजह का धन खर्च भी हुआ है और लगातार आप अपने आप को थकान एवं मेंटल स्ट्रेस वाला महसूस कर रहे थे। वह सभी स्थितियों में अब धीरे धीरे करके यह महीने आपको सुधार 110% आपको देखने को मिल सकता है। और यह महीने आपको कहीं ना कहीं कार्यस्थल में त्वरित सडन बदलाव आपके कार्यस्थल को लेकर यह महीने देखने को आपको मिल सकता है। पिछले एक महीने से आपको भागदौड़ वाली स्थितियां महसूस कर रहे थे, वह सभी स्थितियों में अब सुधार आपको देखने को मिलेगा। और यह महीने आपको आलस ज़्यादा रहेगी, उनसे आपको बचना है। अपने खान पान को लेकर कंट्रोल करके चलना है, शुद्ध सात्विक भोजन लेना है। पेट में गैस, एसिडिटी, जलन की शिकायत ज़्यादा मात्रा में एवं स्लो डाइजेस्टिव सिस्टम आपकी यह महीने रह सकती है, तो आपको पहले से अपने खान पान पर कंट्रोल करके चलना है। 17 अक्टूबर तक अगर आपके सरकारी कामकाज है तो आप निपटा सकते हैं, तो जल्दी से जल्दी निपटा लीजिए। 17 अक्टूबर के बाद सरकारी कामकाज एवं पिता के स्वास्थ्य में रुकावट रुकावटें एवं पिता के स्वास्थ्य में दिक्कतें महसूस होती यह महीने नजर आ सकती है। 2 अक्टूबर के बाद मंगल का जो गोचर वो भी आपके सिक्स्थ हाउस में चलेगा, तो यह तुला राशि का जो मंगल है वो केतु के साथ अंशात्मक भले ही दूर लेकिन युति में रहेगा। तो यह गोचर व्यवस्था की बात कर लेते हैं कि यह जो मंगल है वो आपको पार्टनरशिप को लेकर दिक्कतें देगा, वैवाहिक जीवन को लेकर दिक्कतें देगा, आ, कर्ज को लेकर दिक्कतें देगा। यह सभी स्थितियों में आपको दिक्कतें महसूस होती नजर आ सकती है, क्योंकि वृषभ लग्न में मंगल सर्वथा योग कारक नहीं होता है, तो आपको धीरज धैर्य से आगे बढ़ बढ़ के चलना है। टेंथ हाउस में शनि का जो वक्री व्यवस्था रहेगी, शनि की टेंथ हाउस में, वो कहीं ना कहीं कार्यस्थल को लेकर छोटा बड़ा बदलाव यह महीने होता नजर आ सकता है। कार्यस्थल पर थोड़ी टोका टाकी यह महीने ज़्यादा रहेगी। बॉस के साथ अपना तालमेल बैठा के रखना है आपको। 2 अक्टूबर के बाद कर्ज लेने व कर्ज देने से बचना है। कार, वाहन आदि इत्यादि अगर आप चलाते हैं तो सावधानी पूर्वक चलाना है। बड़ी मात्रा में किसी व्यक्ति को मदद करने से, फाइनेंशियल मदद करने से आपको बचना है, वरना पैसे आपके फंसते नजर आ सकते हैं। 17 अक्टूबर के बाद अपने पिता के स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। अगर आपका सरकारी कामकाज कोई रुका हुआ है तो 17 अक्टूबर तक निपटा लीजिए। उसके बाद दिक्कत एवं रुकावटों के साथ आपका काम आगे बढ़ता नजर आपको यह महीना आ सकता है। यह महीने यात्रा के योग बने, हम आपको यात्रा की तारीख बता देते हैं। 7 तारीख से लेकर 15 तारीख तक, 22 तारीख से लेकर 25 तारीख तक कोई ना कोई यात्रा के योग बनेंगे। एजुकेशन को लेकर बात कर लेते हैं, कोई नया ज्ञान की प्राप्ति यह महीना आप करना चाहते हैं, कोई नोट्स बनाना चाहते हैं आने वाले आगे अभ्यास के लिए, तो यह गोचर आपके लिए बेहद बेहद बढ़िया साबित होगा। उच्च शिक्षा के विद्यार्थी उनके लिए भी यह गोचर बेहद बढ़िया साबित होगा। कैरियर को लेकर टेंथ हाउस में वक्री शनि होने के कारण कार्यस्थल पर थोड़ी अस्थिरता एवं अनस्टेबिलिटी, अनसिक्योरिटी आपको फील होती नजर आ सकती है। लेकिन आप अपने कार्यस्थल में अपने आप जो भी आप काम करते हैं ईमानदारी से आप अगर आगे बढ़ते हैं तो यह शनि आपको बेहद हेल्पफुल साबित होगा, यह आपके जीवन में चार चांद भी लगा सकता है।
फाइनेंशियल स्थिति को लेकर बेहद बढ़िया साबित होगा, कोई दिक्कत नहीं है, फाइनेंशियल स्थिति आपकी बहुत बढ़िया रहेगी। अठारह अक्टूबर के बाद छोटी बड़ी मात्रा में बैंक बैलेंस में थोड़ी कटौती आपको यह महीने देखने को मिल सकती है, इसलिए आपको पहले से ही फाइनेंशियल प्लानिंग करके चलना है। यह महीने जो है धन लाभ की योग बन रहे हैं, हम आपको धन लाभ की तारीख बता देते हैं। उन तारीखों में आपके रुके हुए फंसे हुए पैसे भी आपको प्राप्त हो सकते हैं, या तो उन तारीखों में आपको कोई ना कोई माध्यम से छोटी बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति हो सकती है। हम आपको तारीख बता देते हैं, आप तारीख नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। एक तारीख, दो तारीख, पाँच तारीख से लेकर सात तारीख तक, दस तारीख से लेकर सोलह तारीख तक, उन्नीस तारीख से लेकर इक्कीस तारीख तक, तेईस तारीख से लेकर उनतीस तारीख तक कोई ना कोई माध्यम से छोटी बड़ी मात्रा में आपको धन की प्राप्ति हो सकती है। और स्वास्थ्य को, वैवाहिक जीवन को लेकर बात कर ले तो वैवाहिक जीवन को लेकर दो अक्टूबर के बाद मंगल का गोचर सिक्स्थ हाउस में होने के कारण वैवाहिक जीवन को लेकर आपको सामंजस्य कॉम्प्रोमाइज करके चलते हैं, लेट गो करके चलते हैं, धीरे धैर्य के साथ आगे बढ़ के चलते हैं, अपने स्वभाव पर कंट्रोल करके चलते हैं, तो ये गोचर आपके लिए बढ़िया साबित होगा। अन्यथा वैवाहिक जीवन के अंदर जब तक मंगल सिक्स्थ हाउस में रहेगा तब तक आपको दिक्कतें, तकलीफें, अड़चने, परेशानी आपको झेलनी ही पड़ेगी। अगर आप पार्टनरशिप से जुड़े हैं तो भी आपको विशेष ख्याल रख के चलना बेहद आवश्यक है। स्वास्थ्य को लेकर बात कर ले, जिनको पहले से ब्लड प्रेशर, रक्त संबंधित दिक्कत है, उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। पेट, पीठ, कमर, पेट में स्लो डाइजेस्टिव सिस्टम, अल्सर एवं पाइल्स को लेकर जिनको पहले से दिक्कत है उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। खान पान पर कंट्रोल करके चलना है, शुद्ध सात्विक भोजन लेना है। अगर आप नॉनवेज ड्रिंक्स का सेवन करते हैं तो उनसे पूर्णतः आपको दूरी बनाकर रखनी है। संतान को लेकर बात कर लेते हैं, संतान को लेकर जो है स्थिति मध्यम रहेगी, संतान का स्वास्थ्य थोड़ा प्रभावित होता है, यह महीना नजर आ सकता है। अठारह अक्टूबर के बाद संतान के स्वास्थ्य का आपको विशेष ख्याल रख के चलना अति आवश्यक है। अक्टूबर 2023 का जो महीना वृषभ राशि वाले जातकों के लिए बेहद बढ़िया साबित हो, इसके लिए मैं आपको थोड़े उपाय बता देते हैं, आप कृपा करके उपाय जरूर कर लीजिएगा। आपको प्रतिदिन भगवान सूर्य को अर्घ्य देना है, गायत्री मंत्र का यथासंभव जप करना है। प्रतिदिन आप, आपको घर के पूजन स्थान में अपने इष्ट देव के नाम से एक दीप प्रज्वलित करना है, उनका पाँच दस मिनट स्मरण करना है। हो सके तो आपको रोज सिद्ध कुंजी का स्तोत्र का पाठ करना है। अगर आप पाठ नहीं कर पाते तो उनका आप श्रवण कर लेते हैं तो यह गोचर आपके लिए बेहद बढ़िया साबित होगा। अगर आप अपनी व्यक्तिगत जन्म कुंडली का विशेष अध्ययन करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर आप हमसे संपर्क करके अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। नमस्कार। बात करते हैं मिथुन राशि वाले जातकों की। मिथुन राशि वाले जातकों का अक्टूबर 2023 का जो महीना वो कैसा रहने वाला है। मिथुन राशि वाले जातक जो होते हैं वो बुध से संचालित होते हैं और बुध का जो गोचर है वो भी आपके फोर्थ हाउस में चलेगा। कन्या राशि में बुध उच्च का भद्र नामक राजयोग बना के यह महीने रहेगा। 18 अक्टूबर तक बुध जो है कन्या राशि में रहेगा। यह गोचर व्यवस्था की बात करें तो पिछले एक डेढ़ महीने से यानी कि 25-30 दिन से लगातार आप बेहद भागदौड़ वाली स्थितियाँ, बेवजह की यात्राएं, पराक्रम साहस में बढ़ोतरी और नई नई अपॉर्चुनिटी के साथ आप आगे बढ़ते नजर आ, आ रहे हैं। और सभी स्थितियों में आप धीरे धीरे करके आपको और भी ज़्यादा सुधार देखने को मिलेगा, नई अपॉर्चुनिटी मिलेगी, बिजनेस जॉब में आपको स्टेबिलिटी आपको देखने को मिलेगी। और यह जो बुध की गोचर व्यवस्था वो आपके लिए बेहद लाभप्रद रहने वाली है। यह महीने यह गोचर व्यवस्था की बात करें तो आ, जो फोर्थ हाउस में बुध का गोचर आपके लिए बेहद बढ़िया साबित होगा। बिजनेस एवं जॉब से जुड़े लोगों के लिए भी नए नए मौके, नई नई अपॉर्चुनिटी, कोई नया नया चेंजेस, बदलाव होता यह महीने नजर आ सकता है। जिनको पहले से ब्लड प्रेशर और पेट पीठ को लेकर दिक्कत है, जिनकी माता का स्वास्थ्य लगातार खराब रहता है, उनको भी अपने यह महीने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है, माता के स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। जिनको पहले से ब्लड प्रेशर को लेकर दिक्कत है उनको भी अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। पिछले एक महीने से आपके अंदर उग्रता, जिद बढ़ गई थी, बेवजह का गुस्सा आप कर रहे थे, आपके घर के अंदर तनाव वाला वातावरण पिछले एक डेढ़ महीने से चल रहा है। वह सभी स्थितियों में अब अक्टूबर महीने से दो तारीख के बाद धीरे धीरे करके सुधार आपको देखने को मिलेगा। आपको अपने खान पान पर पूर्णतः कंट्रोल करके चलना ही है। महीने आलस की स्थितियाँ ज़्यादा मात्रा में रह सकती है, अपने खान पान पर आपको कंट्रोल करके चलना है। फिफ्थ हाउस में मंगल के गोचर होने के कारण जिनको पहले से पाइल्स, प्रोस्टेट और किडनी स्टोन या पाइल्स को लेकर दिक्कत है, किडनी स्टोन को लेकर दिक्कत है, सभी लोगों को अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। और जिनको स्लो डाइजेस्टिव का प्रॉब्लम है, अल्सर की बीमारी है, गैस एसिडिटी को लेकर दिक्कत है, उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। जितना आपका खान पान सात्विक रहेगा उतना यह मंगल आपको शुभ परिणाम देता नजर आ सकता है। यह गोचर व्यवस्था आपकी ठीक रहेगा। अगर आपकी पेट की स्थिति खराब हुई तो यह गोचर आपके लिए बेहद गड़बड़ साबित होने वाला है, यह आप लिख के ले लीजिए। यह महीने अचानक धार्मिक यात्रा के अवसर प्राप्त होंगे। यह महीने अचानक धार्मिक यात्रा आप करते न यह महीने नजर आ सकते हैं। आलस्य से आपको बचना है, पेट पीठ कमर को लेकर आपको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। यह महीना आपकी पूर्णतः इच्छा पूर्ति होती है हमें नजर आ सकती है। अपने से छोटे एवं बड़े भाई बहनों के साथ संबंधों में थोड़े तालमेल बैठाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, आपको लेट गो करके चलना है। यह महीने आप अगर इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कोई व्यापार से जुड़े हैं या कोई कमीशन या कोई ब्रोकरिंग का कोई काम कर रहे हैं, शेयर मार्केट से जुड़े हैं, तो ये सभी लोगों के लिए गोचर बेहद बढ़िया साबित होने वाला है। यह महीने बड़ी मात्रा में कर्ज लेने व कर्ज लेने से आपको बचना है। यह महीने यात्रा के योग बन रहे हैं, आपको यात्रा की तारीख बता देते हैं। एक तारीख, दो तारीख, दस तारीख से लेकर सोलह तारीख तक, चौबीस तारीख से लेकर उनतीस तारीख तक कोई ना कोई यात्रा के योग बनेंगे। एजुकेशन को लेकर यह महीने स्थितियाँ ठीक नहीं दिख रही है। जो रिसर्च फील्ड से जुड़े हैं, मेडिकल एवं इंजीनियरिंग के फील्ड के विद्यार्थी, उनके लिए थोड़ा यह गोचर ठीक ठाक रहने वाला है। कैरियर को लेकर जो है स्थिति ठीक ठाक रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है। नई नई अपॉर्चुनिटी, नए नए मौके यह महीने मिलते नजर आ सकते हैं। यह महीने आप अपने आप को इंटेलेक्चुअल, बुद्धिमान एवं तर्क से भरा महसूस करेंगे। आपके नए विचार आपके कार्यस्थल में कई द्वार एवं आपके बिजनेस में कई द्वार खोलते नजर आ सकते हैं यह महीने। फाइनेंशियल स्थिति आपकी जो है ठीक रहेगी। बड़ी मात्रा में आपको कर्ज लेने और कर्ज देने से बचना है। यह महीने जो है धन लाभ की योग बन रहे हैं। हम आपको धन लाभ की तारीख बता देते हैं। उन तारीखों में रुके हुए फंसे हुए पैसे भी आपको प्राप्त हो गए, या तो उन तारीखों में आपको कोई ना कोई माध्यम से छोटी बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति होती नजर आ सकती है। हम आपको तारीख बता देते हैं, आप तारीख नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। 1 तारीख, 2 तारीख, 7 तारीख से लेकर 13 तारीख तक, 15 तारीख से लेकर 18 तारीख तक, 22 तारीख से लेकर 25 तारीख तक, 28 तारीख से लेकर 31 तारीख तक कोई ना कोई माध्यम से छोटी बड़ी मात्रा में आपको धन की प्राप्ति होती नजर आ सकती है। वैवाहिक जीवन को लेकर जो स्थिति मध्यम रहेगी। सप्तमेश की जो युति है वो राहु के साथ रहेगी, तो वैवाहिक जीवन को लेकर स्थिति जो मध्यम रहेगी, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। आपको उग्रता करने से आपको बचना है। स्वास्थ्य को लेकर जिनको पहले से पेट, पीठ, कमर, पाइल्स, प्रोस्टेट, किडनी स्टोन को लेकर दिक्कत है, उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। जितना आपका खान पान पर यह महीने कंट्रोल रहेगा उतना यह गोचर आपके लिए बेहद बढ़िया साबित होगा। संतान को लेकर बात कर लेते हैं। संतान के स्वभाव में चिड़चिड़ापन, गुस्सा यह महीने देखने को मिल सकता है। संतान का, का स्वास्थ्य थोड़ा यह महीने प्रभावित होता है, यह महीने आपको नजर आ सकता है। अक्टूबर 2023 का जो महीना है वो मिथुन राशि वाले जातकों के लिए बेहद बढ़िया साबित हो। उसके लिए मैं आपको थोड़े छोटे मोटे उपाय बता देता हूँ, आप कृपा करके उपाय जरूर कर लीजिएगा। प्रतिदिन आपको भगवान सूर्य को अर्घ्य देना है, गायत्री मंत्र का यथासंभव जप करना है, हर मंगलवार को गौ माता को गुड़ और रोटी देना है, गणेश अथर्वशीर्ष एवं हनुमान चालीसा के अगर आप पाठ करके घर से निकलते हैं तो यह गोचर आपके लिए बेहद बढ़िया साबित होगा। अगर आप अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर आप हमसे संपर्क करके अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। नमस्कार।